प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं आपका साथी महेश कुमार वैद्य। चर्चित मुद्दों की कड़ी में आज हम बात करेंगे rashtriya swayamsevak sangh के हरियाणा के पानीपत जिला स्थित गांव PATTIKALYANA में बनाए गए नए और विशाल सेवा केंद्र की। RSS का यह नया सेवा केंद्र संघ के एजेंडे को हर तरीके से आगे बढ़ाएगा। यह नया ठिकाना एक ओर जहां हिंदुत्व की जड़ों को गहरा करेगा, वहीं पूरे उत्तर भारत में संघ की शाखाओं का विस्तार करने में मददगार बनेगा। दो दिन पूर्व rashtriya swayamsevak sangh के सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबले ने आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी अवधेशानंद गिरी के साथ इस केंद्र का लोकार्पण किया था। तकनीकी रूप से PATTIKALYANA में बने इस नवनिर्मित सेवा साधना एवं ग्राम विकास केंद्र का निर्माण श्री माधव जनसेवा न्यास द्वारा किया गया है, लेकिन हकीकत में यह संघ का उत्तर भारत का मुख्यालय कहा जा सकता है। संघ के स्वयंसेवक इस केंद्र से बड़े बदलाव की उम्मीद कर रहे हैं। RSS के नागपुर मुख्यालय से इसका रुतबा आने वाले समय में किसी भी तरह से कम नहीं होगा। होसबले और स्वामी अवधेशानंद गिरी ने अपने संबोधन में इस केंद्र के बारे में जो कुछ कहा है वह भविष्य में संघ के तमाम सेवा प्रकल्पों को आगे बढ़ाने का संकल्प है। संभव है कुछ लोगों को संघ की गतिविधियां, विचारधारा अखरती हों, मगर संगठन क्षमता को विस्तार देने में जितना पसीना RSS की टीम बहाती है, दूसरे संगठन उसके आसपास भी नहीं है। यह ठीक है कि संघ को इस समय केंद्र व हरियाणा की भाजपा के सत्ता में होने का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ मिल रहा है, मगर ये बात तो हर किसी को स्वीकार करनी होगी कि लोगों के बीच पहुंचने में न तो संघ का कोई मुकाबला है और न ही संघ की सहयोगी भारतीय जनता पार्टी का। लोकार्पण समारोह के दौरान जिस तरह होसबले ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ती भारत की ताकत का उल्लेख किया, उससे यह स्पष्ट है कि संघ मोदी सरकार के कामकाज से पूर्णतया संतुष्ट है। कोई आश्चर्य नहीं होगा अगर निकट भविष्य में संघ के स्वयंसेवक घर घर पहुंचकर आत्मनिर्भर भारत अभियान और मेक इन इंडिया जैसे लोकप्रिय या कहें संघ प्रिय विषयों को लेकर दस्तक देते नजर आएं। श्री माधव जनसेवा न्यास के अध्यक्ष एवं प्रांत संघ चालक पवन जिंदल सहित संघ की हरियाणा की टीम ने इसके निर्माण में अहम भूमिका निभाई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल कई बार सार्वजनिक रूप से यह कह चुके हैं कि उन्हें अपने स्वयंसेवक होने पर गर्व है। जाहिर है उनका योगदान किसी से कम नहीं रहा होगा। इस केंद्र की प्रत्यक्ष गतिविधियों की अगर बात करें तो आने वाले समय में संघ की योजना आसपास के सौ गांवों को गोद लेने की है। इन गांवों में आत्मनिर्भर ग्राम विकास की परिकल्पना को साकार करने के लिए काम किया जाएगा और कौशल विकास केंद्र स्थापित किए जाएंगे। इसके लिए श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय के साथ एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है। सरकार्यवाह दत्तात्रेय ने अपने संबोधन में यह भी कहा कि सेवा साधना एवं ग्राम विकास केंद्र के निर्माण में एक लाख परिवार जुड़े हुए हैं। जाहिर है यह संख्या इस केंद्र से लोगों के भावनात्मक लगाव को दर्शाती है। आइए पहले सुनते हैं दत्तात्रेय होसबले की अहम बातें और बाद में हम जानेंगे कि केंद्र की क्या है विशेषताएं। तो सुनिए जरा।
जैसे अभी पूज्य महाराज जी ने कहा, इतने सुंदर, विशाल, व्यापक, भव्य परिसर, इसके निर्माण में एक लाख परिवार जुड़े हैं, इसका आपने विशेष रूप से कहा। यही इसकी विशेषता है। और इसके कार्य जब चलेगा, सेवा साधना और ग्राम विकास, लाखों परिवार जुड़ना चाहिए, इसीलिए इसके आज लोकार्पण हो रहा है। जैसे कहते हैं ना लोकतंत्र के बारे में, by the people, for the people and of the people, ऐसे प्रकल्प भी ऐसे है। यह समाज का है, समाज से है, समाज के लिए है। तो समाज से बनाया, समाज के सहयोग से, और समाज के लिए बनाया, और लोकार्पण जब होता है वो समाज का बनता है। तो इसलिए आज पूज्य महाराज जी के दिव्य सान्निध्य में यह सारा प्रकल्प लोक के लिए, समाज के लिए, समस्त मानवता के लिए यह अर्पित हुआ है।
अब आपने दत्तात्रेय जी को सुना। अब PATTIKALYANA में बनकर तैयार हुए सेवा साधना एवं ग्राम विकास केंद्र के बारे में थोड़ी सी जानकारी। इस केंद्र का शिलान्यास 9 जून 2018 को सरसंघ चालक मोहन भागवत ने किया था। 28 एकड़ जमीन पर फैला यह केंद्र अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप 4 लाख वर्ग फीट क्षेत्र में निर्मित है। यहाँ तमाम तरह की अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध है। हर उम्र के लोगों के लिए उपयोगी पुस्तकालय, कंप्यूटर लैब, चिकित्सालय, पूजा गृह, ध्यान साधना केंद्र व मंदिर यहाँ आने वालों का ध्यान खींचते हैं। गोधन संवर्धन व संरक्षण के लिए गौशाला भी है और एक साथ 2000 लोगों के बैठने के लिए शानदार हॉल। इतना ही नहीं, छोटी बैठकों के लिए पाँच पाँच सौ व्यक्तियों के बैठने के लिए 2 नए भवन अलग से भी बनाए गए हैं। 1000 वाहनों को खड़ा करने के लिए व्यवस्थित पार्किंग के अलावा इस भव्य परिसर में एक बड़ा सदन, एक थिएटर व 4 छोटे सभागार भी बनाए गए हैं। इस परिसर में कृषि, बागवानी एवं पंचगव्य पर केंद्रित अत्याधुनिक रिसर्च लैब की स्थापना की गई है।